आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Abhi Update पे। आ चुके हम सभी के साथ इंपॉर्टेंट वीडियो में और आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे CBSE बोर्ड class 12 का एग्जामिनेशन। जी हाँ फ्रेंड, जस्ट कुछ देर पहले आप सभी का एंड हो चुका है फ्रेंड। CBSE बोर्ड class 12 का एग्जामिनेशन आप सभी के मैथमेटिक्स का जस्ट कुछ देर पहले एंड हुआ है फ्रेंड। चलिए फ्रेंड मूव ऑन करते हैं और देखते हैं आपके मैथ्स के पेपर का Complete Solution. फ्रेंड आगे बढ़ें उससे पहले चैनल Abhi Update पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल Abhi Update को तुरंत Subscribe करिएगा, क्योंकि यहाँ पे आप सभी को इंपॉर्टेंट वीडियोस आप सभी के एग्जामिनेशन के रिलेटेड मिलती रहती हैं। फ्रेंड चैनल को Subscribe करिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, उस वीडियो को सभी कैंडिडेट पर शेयर कर दिएगा फ्रेंड। और फ्रेंड इसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट का एग्जामिनेशन जो है एंड हो चुका और कुछ सारे एग्जामिनेशन बहुत सारे कैंडिडेट्स का नेक्स्ट एग्जामिनेशन फिजिकल एजुकेशन का होने जा रहा है फ्रेंड। जब फ्रेंड फिजिकल एजुकेशन का नेक्स्ट एग्जामिनेशन होने जा रहा है। फिजिकल एजुकेशन में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ की वीडियो मैंने बना दिया है फ्रेंड। जो भी कैंडिडेट फर्स्ट टाइम विजिट करना है चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ साथ उस वीडियो को देख सकते हैं फ्रेंड। जस्ट कुछ देर बाद मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा फ्रेंड। सभी कैंडिडेट्स को मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ की वीडियो आप सभी को मिल जाएगी और उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें आप सबके फिजिकल एजुकेशन के रिगार्डिंग आपको हम प्रोवाइड कराएंगे, तो चैनल को जरूर Subscribe करके रखिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा फ्रेंड। चलिए मूव ऑन करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के आपके पेपर का Complete Solution डिस्कस करें उससे पहले सभी कैंडिडेट को बता दें फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे मैं आप सभी के साथ सेट नंबर 2, ये देखिए दूसरा कोड है फ्रेंड, दूसरा कोड है अभी मैं जो डिस्कस कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने दो वीडियो और बना दी फ्रेंड, दोनों डिफरेंट डिफरेंट कोड की थी। पहला वीडियो मैंने बनाया सेट नंबर 1 का, दूसरा वीडियो हमने बनाया सेट नंबर 2 का जो डिफरेंट कोड का था, और सेम उसी तरीके से ये भी मैं सेट नंबर 2 ही आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, डिफरेंट कोड का है फ्रेंड। ओके माय डियर फ्रेंड, तो प्लीज़ इस वीडियो को सभी कैंडिडेट पर शेयर कर दिएगा, क्योंकि बहुत ही जल्द मैं सेट नंबर 3 भी लाने वाला हूँ, जिसमें सेट नंबर 3 के भी Complete Solution हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड। जैसे जैसे मेरे पास कोड आ रहे हैं मैं आपके साथ सॉल्यूशन डिस्कस कर रहा हूँ फ्रेंड, और रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन जो बच जा रहे हैं माय डियर फ्रेंड उसको मैं एक मैं कंप्लीट वीडियो में पार्ट नंबर 2 बनाऊंगा, जिसमें होल कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन जिसमें मैं डिस्कस करूंगा पार्ट नंबर 2 में, जिसमें और भी अदर सेक्शन और ये सभी क्वेश्चंस को वहां पे मैं फिर से आपको बता दूंगा। चलिए फ्रेंड मूव ऑन करते हैं और देखते हैं आपके पेपर के Complete Solution. देख सकते हैं हमारे फ्रेंड सेट नंबर आपके सामने है और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप सभी का सेक्शन नंबर 1 आपका देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप सभी के सामने यहाँ पे इफ मैट्रिक्स में आपका दिया गया था, देख सकते हो आपका थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स थी और मल्टीपल में था X Y Z is equals to 6 3 2, then the value of two X plus Y minus Z is. तो फ्रेंड ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल था 1 2 3 5। तो फिर इसका जो राइट आंसर बात करें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का वो होगा हमारा option number D, that means 5 is the option number D is the right answer for the question number first. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन सेकंड आप सभी का है हमारा, यहाँ पे देखें तो if a matrix capital A is equals to 1 comma 2 comma 3 then the matrix A और transpose matrix where A dash of A is. तो फिर क्या होगा यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल है my dear friend आपका 14, option B is 1 0 0 0 2 0 0 comma 0 0 और 3 है आपका, और सी ऑप्शन हमारा बात करें यहाँ पे 1 2 3 2 3 1 3 1 2 and option number D is 14। तो फिर बात करें फिर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर फिर बात करें इसका option number D is the right answer for the question number second friend. Okay हमारे फ्रेंड ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर फ्रेंड। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है हमारा। If x is आपका दिया गया 1 2 है और y आपका 2 5 है, is equals to four upon nine है, तो ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, जल्दी से मार्क करें आपने क्या ऐड किया है यहाँ पे। X, अ, जो वैल्यू दी गई x equals to 1 y equals to 2, या बी ऑप्शन आपका x equals to 2 y equals to 1, and C option is x is equals to 1 y is equals to minus 1 and D option is x is equals to 3 and y is equals to 2। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर की बात करें फ्रेंड वो होगा हमारा option number B where x is equals to 2 and y is equals to 1 is the right answer for the question number third. That means option number B is the right. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फोर्थ आप देख सकते हैं हमारा है if the A is a square matrix and A square is equals to A then I plus A whole square minus three A is equals to कुछ इस तरीके से क्वेश्चन था। ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल है आपका, आपका देख सकते हैं 1 हो गया आपका ए टू ए थ्री वन। तो फिर जल्दी से बात करिए आपने क्या मार्क किया यहाँ पे। अगर बात करें फिर ये सॉरी कैपिटल आई है और थ्री आई है, तो बात करें फिर इसमें क्या आपने मार्क किया। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करें फिर इसका राइट आंसर friend capital I, that means option number A is the right answer for the question number fourth. Move on करते हैं हमारे फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप देख सकते हैं हमारा क्वेश्चन फिफ्थ आपके सामने है हमारा। द वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट आपको दिया गया है, द वैल्यू आपको फाइंड करनी है हमारा 2 7 1 1 1 1 10 8 1 इज। ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, देख सकते हैं हमारे friend 47 minus 79 49 minus 51। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट आंसर बात करें वो होगा हमारा option number A, that means 47 is the right answer for the question number fifth. Okay my friend, option number A is the right. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देख सकते हैं हमारे है हमारा the function f x is equals to x is क्या होगा हमारा। क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर की बात करें फिर ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, देख सकते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा हमारा option number C, that means continuous everywhere but, but differentiable anywhere. Okay, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। मूव ऑन करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ। सेवन्थ क्वेश्चन आप सभी के सामने है हमारा if y is equals to log sin ex then dy upon dx is। तो ऑप्शन देख सकते हैं हमारा अवेलेबल है हमारा क्वेश्चन सेवन्थ का राइट आंसर की बात करें वो होगा हमारा यहाँ पे option number C, that means e x कॉट ई पावर एक्स आपको दिख रहा होगा फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का। मूव ऑन करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर एट्थ आप देख सकते हो हमारा यहाँ पे लिखा है log x d x is equal to किसके इक्वल होगा हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन्थ आपको दिख एट्थ दिख रहा है फ्रेंड। इसका राइट आंसर की बात करें वो होगा हमारा यहाँ पे एक्स की power six upon six plus C, that means option number B is the right answer for the question number eight. Okay my dear friend, move on करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। क्वेश्चन नाइन्थ देख सकते हैं फ्रेंड, पिक्चर क्लियर नहीं आ पाए उसके लिए सॉरी my dear friend, क्योंकि स्टूडेंट ने मुझे बस जस्ट सेंड किया है, मैं क्वेश्चन पेपर सेट करके आपको मैं डिस्कस कर रहा हूँ इसके आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आप देख सकते हो यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का जो आंसर होगा क्वेश्चन नाइन्थ का वो होगा हमारा option number A, that means 15 plus e की power 5 upon 2, that means option number A is the right answer for the question number ninth. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर टेंथ आपको दिख रहा होगा यहाँ हमारा क्वेश्चन टेंथ है हमारा यहाँ पे a unit vector along the vector four i minus three k is, option देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे अवेलेबल है हमारा unit vector along the vector is किसके साथ होगा हमारा, तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का ऑप्शन आप देख सकते हो यहाँ पे अवेलेबल है। इसका राइट आंसर की बात करें वो होगा हमारा यहाँ पे option number B, that means one upon five into four i minus three k, that means option number B is the right answer for the question number tenth. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर इलेवन देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे क्लियर नहीं picture. If theta is एक an angle between the two vectors करके कुछ क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का राइट आंसर की बात करें फ्रेंड वो होगा हमारा option number B, option B इसका राइट है फ्रेंड। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। क्वेश्चन ट्वेल्थ आप सभी के सामने है यहाँ पे, the integrating factor for the solving the differential equation x into d y upon d x minus x minus y is equals to two x square is. तो फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का राइट आंसर की बात करें फ्रेंड वो होगा हमारा option number D is the right answer for the question number twelfth. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। थर्टीन क्वेश्चन हमारा ये है, the number of the solution of the differential equation dy upon dx is equals to y plus 1 upon x minus 1 when y1 is equals to 2 is किसके इक्वल होगा, 0 होगा आपका, 2 हो गया, 1 हो गया या फिर इनफाइनाइट। तो ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर की बात करें ये आपका इक्वल होगा हमारा option number A that means 0 के साथ। किसके साथ? 0 के साथ इसका right answer option number A is the right answer for the question number thirteen. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। फोर्टीन क्वेश्चन है हमारा, the distance of the point P Q R from Y axis is. तो फ्रेंड क्वेश्चन फोर्टीन आप देख सकते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन फोर्टीन का राइट आंसर होगा यहाँ पे option number D, that means root में P square plus R square, option number D is the right answer for the question number fourteen.
मूव ऑन करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ की तरफ। फिफ्टींथ क्वेश्चन है हमारा, if the direction cosines of a line are 1 upon a comma 1 upon a comma 1 upon a then, तो फिर इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ का वो होगा हमारा यहाँ पे option number D is the right answer for the question number fifteenth, that it means a is equals to plus minus root three is the right answer for the question number fifteenth. Move on करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन सिक्सटीन का आंसर फ्रेंड कमेंट कर दूंगा मैं, आप देख लिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपके सामने है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये आया था आपका। क्वेश्चन सेवनटीन की देखिए फ्रेंड, क्वेश्चन सेवनटीन आपके सामने है यहाँ पे, the which of the following point satisfy both the inequations two x plus y greater than equal to ten and x plus two y is equal to greater than equal to eight is. Question है आपका यहाँ पे, मैंने ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल है minus two comma four, three comma two, minus five comma six, four comma two. Friend question number seventeenth का राइट आंसर फ्रेंड यहाँ पे option number D, that means four comma two is the right answer for the question number seventeenth. Move on करते हैं फ्रेंड क्वेश्चन नंबर एटीन्थ। एटीन्थ क्वेश्चन आप सभी के सामने है यहाँ पे, the solution of the set of the inequation three x plus five y greater than आपका ग्रेटर है आपका सेवन से, तो फ्रेंड बताना है आपको whole x y plane except the point lying the on the line three x plus five y is equal to seven. कुछ इस तरीके से ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन्थ के राइट आंसर की बात करें वो होगा हमारा option number C, that means आपका क्वेश्चन नंबर एटीन्थ का राइट आंसर होगा फ्रेंड आपका option number C, that means open half plane containing the origin except the point three x plus five y is equal to seven is the right answer for the question number eighteenth. Okay my dear friend, move on करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ। नाइनटीन्थ क्वेश्चन बढ़े फ्रेंड, उससे पहले सभी कैंडिडेट को बता दें फ्रेंड, आप सभी का नेक्स्ट एग्जामिनेशन फिजिकल एजुकेशन का होने जा रहा है, जिनमें कैंडिडेट ने हिंदी ऑप्ट नहीं किया, किया था तुम सभी का नेक्स्ट एग्जामिनेशन जो थर्टीन्थ को होने जा रहा है, थर्टीन मार्च को, फिजिकल एजुकेशन। फिजिकल एजुकेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैंने चैप्टर वाइज नहीं पूरी बुक वाइज कंप्लीट आपको एमसीक्यूज की वीडियो बना दिया है फ्रेंड। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अवेलेबल करा दूंगा वीडियो की, और वीडियो बहुत ही जल्द अपलोड कर दूंगा अपने चैनल पे, जाकर वहां से विजिट कर सकते हो। कंप्लीट एमसीक्यू होगा आपके फिजिकल एजुकेशन का, तो उसको देख लीजिएगा फ्रेंड। इसके रिगार्डिंग और भी बहुत सी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस फिजिकल एजुकेशन की आप सभी को हम प्रोवाइड कराएंगे। तो चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को Subscribe कर रखिएगा फ्रेंड, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट वीडियोस आप सबकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रेगुलर आती रहती हैं फ्रेंड। और साथ साथ अभी आप इसके बाद एग्जामिनेशन जैसे ओवर होगा आपका, उसके बाद सीयूटी की प्रिपरेशन अपने चैनल Abhi Update पर शुरू करने जा रहे हैं फ्रेंड। तो सीयूटी में कंप्लीट बेस्ट स्ट्रेटजी प्लान के साथ बहुत ही चीपेस्ट कॉस्ट पे आपको क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएंगी, जिसमें पूरा कंटेंट आपको मिलेगा और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, उसको मैं फर्दर डिस्कस करूंगा आप सभी के साथ। तो प्लीज़ चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को Subscribe करिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा। मूव ऑन करते हैं हमारे फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 19। यहाँ पे एजर्शन दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पे all trigonometric functions have their inverse over their respective domains यहाँ पे दिए गए। नाइनटीन्थ क्वेश्चन की बात करें तो फ्रेंड, और रीजन आपका है यहाँ पे the inverse of the tan inverse x exist for the some x belongs to R. तो फ्रेंड इसमें अगर बात करें फिर इसका जो राइट आंसर फ्रेंड बात करें तो एजर्शन आपका करेक्ट है, यहाँ पर रीजन भी करेक्ट है फ्रेंड। और इसका राइट आंसर बात करें फिर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आप देख सकते हो वहाँ पे क्वेश्चन में लिखा था। ट्वेंटी की बात करें फ्रेंड, इसमें अगर आप देख सकते हो यहाँ पे एजर्शन रीजन आपको लिखा गया है। इसमें राइट आंसर बात करें तो एजर्शन भी सही लग रहा है और रीजन भी सही है, और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है हमारे एजर्शन का। It means option number A इसका राइट आंसर है फ्रेंड। सभी कैंडिडेट सभी कैंडिडेट पर शेयर कर दिया फ्रेंड। जैसे कि आप देख रहे हो मैंने यहाँ पे आप सभी के लिए सेट नंबर 2 ही फिर से डिस्कस किया है, लेकिन ये कोड दूसरा है माय डियर फ्रेंड। फिर से बता दूँ सभी कैंडिडेट्स को ये जो कोड मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था ये कोड था आप सभी का। यहाँ मैं फ्रेंड ये देखिए फ्रेंड, ये जो कोड था हमारा 65/4/2 का कोड था, सेट नंबर 2 था। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी सेट नंबर 2 की, लेकिन वो डिफरेंट कोड की थी, 65/3/2 कोड की थी। फ्रेंड प्लीज़ इस वीडियो को सभी कैंडिडेट पर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि अब इसके बाद हम लोग सेट नंबर 3 के भी Complete Solution आप सभी के साथ लाएंगे। तो चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते तो चैनल को Subscribe करिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching this video, thank you.